Hello students, I am Anurag. आज हम इलस्ट्रेशन नंबर 1 देख रहे हैं। चैप्टर है Accounting Ratios. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसमें वेरियस फॉर्मुलेज का इंट्रोडक्शन आपको मिलेगा और सभी फॉर्मुलेज को मैं आपको समझाऊंगा न्यूमेरिकल का यूज करते हुए। तो सबसे पहले आज अपन Liquidity Ratios जो है वो ले रहे हैं और Liquidity Ratios में अपन डीके गोयल का इलस्ट्रेशन नंबर 1 जो है वो ले रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो हम सीख रहे हैं वो देख रहे हैं अपन Current Ratio, सही है। तो Current Ratio का फॉर्मूला क्या होता है? Current Ratio का फॉर्मूला होता है current assets upon current liabilities. जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है, सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए कि current assets and current liabilities के लिए एक वर्किंग नोट बना देना चाहिए कि कौन कौन सी आपकी करंट एसेट्स है। इससे टीचर को कॉपी चेक करने में बड़ी आसानी रहेगी। तो देखिए, सबसे पहले एक वर्किंग नोट हम बना रहे हैं करंट एसेट्स के लिए। तो देखिए, क्वेश्चन में काफी सारे कंटेंट आपको दे रखे हैं और आपको उसमें से सॉर्ट आउट करना है कि कौन कौन सी इसमें से करंट एसेट्स हैं और कौन सी करंट लायबिलिटीज है, जो कि अपन फॉर्मुलेस के वीडियोस में देख भी चुके हैं। तो देखिए, करंट एसेट्स कौन कौन सी हैं। एक तो है करंट इन्वेस्टमेंट, ये करंट इन्वेस्टमेंट है आपके 40,000 के। इसके अलावा आपकी इन्वेंट्री है। इन्वेंट्री वैसे तो आपको दे रखी है 2,80,000 की, लेकिन ब्रैकेट में आपको दे रखा है कि इसमें लूज टूल्स भी इंक्लूडिंग है 50,000। तो मैं आपको बता दूं, इस चैप्टर के अंदर स्पेशली एक अजम्पशन है कि वैसे तो लूज टूल करंट एसेट्स है, लेकिन Current Ratio की कैलकुलेशन में उसे शामिल नहीं करते। तो वैसे तो 280 है, बट 280 हम शामिल नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, 280 में से उस 50 को लेस कर देंगे जो कि लूज टूल का है, बाकी की इन्वेंट्री हम ले लेंगे, that is 2,30,000। इसके अलावा ट्रेड रिसीवेबल्स हैं आपके। ट्रेड रिसीवेबल्स में आपके दोनों आ जाएंगे, डेटर भी आ जाएंगे। एक तो आपके डेटर्स हैं वो हैं 1,60,000 के, और एक आपके बिल रिसीवेबल हैं, ये भी आपके करंट एसेट्स होते हैं। ये कंटेंट जो है अपन पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं, सही है। इसके अलावा करंट एसेट्स में आप देखिए और नीचे नीचे कैश एट बैंक है आपका 30,000, कैश एट बैंक दे रखा है 30,000। इस तरीके से वर्टिकली जो है अपन ने सभी को लिख दिया और इनका टोटल आपका आ रहा है 4,80,000। ये आपकी क्या आ गई करंट एसेट्स। अब हम करंट एसेट्स की वैल्यू यहाँ पुट कर सकते हैं। करंट एसेट्स आपकी 4,80,000। सेकंड वर्किंग नोट अपन को बनाना पड़ेगा, वो बनाना पड़ेगा करंट लायबिलिटीज के लिए।
अब करंट लायबिलिटीज देखते हैं अपन। सबसे ऊपर आपका non current, current, inventory, trade, trade payables. Trade payables में आपके देखिए क्रेडिटर्स हैं आपके 1,20,000, बिल पेएबल हैं आपके 10,000। ये वैसे तो दोनों मिलकर आपके ट्रेड पेबल्स बन जाते हैं। इसके अलावा लॉन्ग टर्म तो ले नहीं सकते। शॉर्ट टर्म बोरोइंग आपको दे रखी है 50,000, शॉर्ट टर्म बोरोइंग आपकी 50,000। और इसके अलावा शॉर्ट टर्म प्रोविजन है टैक्सेशन का, जो कि आपको इसी साल पे करने पड़ेंगे। तो टैक्सेशन की जो आपकी लायबिलिटी है वो है आपकी 20,000। तो 120 plus 10 130, 150, 180 and 20 that is 2 lakh. ये करंट लायबिलिटीज का टोटल आ गया that is 2 lakh. तो ये करंट एसेट्स हमने यहां से फाइंड आउट कर ली, ये करंट लायबिलिटीज हमने वहां फाइंड आउट कर ली। Then 480 divide by 2 lakh कर दिया, इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये आपका आएगा 2.4। वैसे तो ये आंसर है, बट इसको is to 1 के कंपैरिजन में लिखा जाता है। कहने का मतलब यह है कि एक करंट लायबिलिटी का पेमेंट करने के लिए आपके पास 2.4 करंट एसेट्स है, या फिर मैं ये कह दूं 2.4 करंट एसेट्स को है आपके पास एक लायबिलिटी का पेमेंट करने के लिए। वैसे Current Ratio का जो आइडियल होता है वो होता है 2:1। तो 2:1 जो है वो स्टैंडर्ड है, इसके आसपास अगर रहता है तो ये तो स्टैंडर्ड से भी अच्छा ही है 2.4। तो इस तरीके से आपको कमेंट भी करना पड़ सकता है कि ये रेशियो जो आपने निकाला है ये आपकी फर्म या Company के लिए अच्छा है या नहीं है। ठीक है, तो आइडियल रेशियो से कंपेयर करके भी आप दिखा सकते हो। ये आपका क्या हो गया, ये आपका Current Ratio illustration number. अब हम देखते हैं इसी का इलस्ट्रेशन नंबर 4 है और उसमें दोनों रेशियोज जो हैं वो आपको दिए गए, कैलकुलेट करने के लिए कहे गए हैं। तो अब इलस्ट्रेशन नंबर 4 हम देख रहे हैं, इसमें आपसे पूछा गया एक तो Current Ratio पूछा है और एक आपका क्विक रेशियो पूछा है, इसको भी अपन देख रहे हैं। कंटेंट आपको दे रखे हैं काफी सारे, तो वही पहले अपन को वर्किंग नोट बना लेना चाहिए कि करंट एसेट्स हमारी जो है वो कौन कौन सी है। देखिए शुरू से देखते हैं, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आपको दे रखा है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आपको दे रखा है 46,000 का। इसके अलावा इन्वेंट्री है, जितनी भी टाइप की इन्वेंट्री है सब आपकी करंट एसेट्स हैं। 110 है, 30 है, 120 है, 40 है, टोटल 3 लाख की आपकी इन्वेंट्री है। ये इन्वेंट्री के अलग अलग टाइप्स होते हैं। मशीनरी करंट एसेट्स नहीं है, कंप्यूटर करंट एसेट्स नहीं है, then trade payables दे रखा है तो वो भी साथ में बना लेता हूं आपका वर्किंग नोट। करंट लायबिलिटी और ट्रेड पेबल्स दे रखे हैं, और ट्रेड पेबल्स दे रखे हैं 1,70,000। इनको हमेशा वर्किंग नोट बनाकर दिखाएं, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। ट्रेड रिसीवेबल आपकी करंट एसेट्स होती है, इनसे तो आपको पैसा लेना है, ये आपकी है 2 लाख। लॉन्ग टर्म कभी आ नहीं सकता। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट आपको दे रखा है 50,000, वो आपकी करंट एसेट्स है।
इसके अलावा liability for current taxation 30,000 आपको चुकाने हैं, तो वो भी आपकी करंट लायबिलिटी है, 30,000 पे करना है आपको। लायबिलिटी फॉर फ्यूचर टैक्सेशन आपको दे रखा है, वो इस साल नहीं चुकाना है, तो वो आपकी करंट लायबिलिटी नहीं है। बैंक ओवरड्राफ्ट 60,000, ये आपकी करंट लायबिलिटी है। इसके अलावा डिविडेंड पेएबल, जिसके आगे पेएबल वर्ड लग गया है, जिसके आगे भी वर्ड पेएबल लग जाए तो वो आपकी करंट लायबिलिटी बन जाती है, और ये डिविडेंड पेएबल आपको दे रखा है 50,000। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस भी आपकी करंट लायबिलिटी है और ये है आपकी 10,000। और प्रीपेड एक्सपेंसेस आपकी करंट एसेट्स है, ये आपको दे रखा है 20,000। सही है। तो करंट एसेट्स का जब हम टोटल कर रहे हैं तो ये टोटल आपका बैठ रहा है 5,76,000, और करंट लायबिलिटीज जो हैं जब हम इनका टोटल कर रहे हैं तो ये टोटल आपका बैठ रहा है 3,20,000। तो ये current assets and current liabilities निकल गई है। Current Ratio का फॉर्मूला लगाते हैं। Current Ratio का फॉर्मूला आपका होता है current assets upon current liability. Current assets कितनी है 5,76,000 और करंट लायबिलिटी कितनी है 3,20,000। तो 576 डिवाइड बाय 320 आप करेंगे तो आपका आंसर आएगा 1.8। और मैंने आपको बताया जब भी आप Current Ratio calculate करेंगे तो उसको is to 1 के कंपैरिजन में तो आपको दिखाना ही पड़ेगा। This is your answer. तो वैसे तो Current Ratio निकल गया, एक और पूछा है इसमें क्विक रेशियो। क्विक रेशियो या Liquid ratio इसको कह सकते हैं। फॉर्मूला है आपका liquid assets upon current liability, liquid assets upon current liability. Full form इनकी आप पहले ही अलग से लिख लेना जिससे कि बीच बीच में आपको परेशान ना होना पड़े। तो लिक्विड एसेट्स की बात करें तो लिक्विड एसेट्स कैसे निकलती है, उसके लिए भी एक फॉर्मूला आपको बनाना पड़ेगा, वर्किंग नोट देना पड़ेगा कि करंट एसेट्स में से अगर आप इन्वेंट्री और प्रीपेड एक्सपेंसेस को लेस कर दें तो ये आपका क्या निकल जाएगा, लिक्विड एसेट्स। तो करंट एसेट्स आपने कितनी कैलकुलेट किए, देखिए करंट एसेट्स आपने कैलकुलेट किए हैं 5,76,000। इन्वेंट्री ये दे रखी कितनी, 3 लाख, इसको लेस कर दो। और प्रीपेड आपको कितने दे रखे हैं 20,000, इसको भी आप लेस कर दो। तो 576 में से जब ये दोनों लेस होंगे तो देखिए इन्वेंट्री में भी एक बात दे रखी है, इसमें लूज टूल है, तो लूज टूल का अपन को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। इन्वेंट्री जो है उसमें इंक्लूडिंग लूज टूल है 40,000, तो वो वहां आप 260 ही लेंगे।
और यहाँ भी आपको इन्वेंट्री जो है वो आपको 260 ही लेनी पड़ेगी क्योंकि लूज टूल शामिल थे उसमें 260। तो 260 और 20 आपके लेस हो जाएंगे, तो ये आपका कितना बचेगा 296। तो आपका लिक्विड एसेट्स कितना आ गया 2,96,000। और करंट लायबिलिटी में आपका कोई चेंज नहीं हुआ है, करंट लायबिलिटी अभी भी आपकी कितनी है 3,20,000। तो 2,96,000 divide by 3,20,000 that is 0.925। और इस 2 1 के कंपैरिजन में तो आपको लिखना ही है, तो ये आपका आ गया इस 2 1। तो ये भी आपका क्या हो गया आंसर। ठीक है, यहाँ एक अपन ने मिस्टेक कर दी थी, ध्यान रखना, अपन ने लूज टूल शामिल कर लिए थे, लूज टूल मैंने इसमें से हटा दिए हैं, और यही बात यहाँ भी शामिल है कि इन्वेंट्री में लूज टूल शामिल नहीं हो सकते, ऐसा अपन ने पिछले एग्जाम्पल में किया था। सही। अब हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 11। अब ये Current Ratio और Liquid Ratio के आगे का एक्सटेंशन है, इसमें हम मिसिंग के क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। तो देखिए इलस्ट्रेशन नंबर 11 कहता है वर्किंग कैपिटल है 45,000, टोटल डेप्ट है 1 लाख, जो गिवन है पहले मैं वो लिख रहा हूं, और लॉन्ग टर्म डेप्ट है आपका 70,000। ये क्वेश्चन में गिवन इंफॉर्मेशन है, कहता है Current Ratio फाइंड आउट करो। ये लो जी, अब ना तो करंट एसेट्स है ना करंट लायबिलिटीज है, लेकिन देखिए इस टाइप के क्वेश्चन के लिए आपको बैलेंस शीट का थोड़ा सा कंटेंट ध्यान रखना चाहिए। बैलेंस शीट में यहाँ आपका करंट नॉन करंट एसेट्स था, यहाँ करंट एसेट्स था, ये आपका हो जाएगा टोटल एसेट्स, यहाँ आपका शेयर होल्डर फंड था, यहाँ आपका नॉन करंट लायबिलिटी था, और यहाँ आपका करंट लायबिलिटी था। सही है, यही कंटेंट आपके बैलेंस शीट में आते हैं, टोटल लायबिलिटी बन जाते हैं। टोटल डेप्ट यानी नॉन करंट लायबिलिटी और करंट लायबिलिटी, इसको बोलते हैं टोटल डेप्ट। ये दोनों ही आपको पे करने हैं। टोटल डेप्ट आपका 1 लाख, ठीक है, और लॉन्ग टर्म डेप्ट है 70। अब देखो सोचने की बात यह है, टोटल तो 1 लाख है इन दोनों का, और ये 70 है तो ये कितना होगा, ये अपने आप ही 30 होगा, हो गया 1 लाख, ठीक है। और इसके अलावा आपको कहता है कि वर्किंग कैपिटल 45,000। देखो वर्किंग कैपिटल का आपका फॉर्मूला जो होता है वो होता है current assets minus current liabilities, और वर्किंग कैपिटल आपको दे रखी है 45,000, और करंट एसेट्स तो पता नहीं, लेकिन करंट लायबिलिटी हमें पता है, करंट लायबिलिटी कितनी है 30,000। अब ये -30 है, वहां जाके प्लस हो जाएगी, तो 45 plus 30 equals to current assets. So current assets are 45 plus 30, that is 75।
अब करंट एसेट्स भी है, करंट लायबिलिटीज भी है, Current Ratio फाइंड आउट कर लेते हैं। Current Ratio का फॉर्मूला क्या होता है? Current assets upon current liability. Current assets है 75,000, करंट लायबिलिटी है 30,000, तो 75 upon 30 that is 2.5:1। This is your answer. तो देखिए मिसिंग के क्वेश्चन में क्या है कि डेटा आपको एकदम बिखरा हुआ दे रखा होगा, आपको उसको कंसोलिडेट करना पड़ेगा। आप उसको बैलेंस शीट में सोचिए कि ये चीजें अपन को क्या क्या गिवन है और क्या क्या चीजें अपनी मिसिंग है, उन्हें हम कैलकुलेट करें। सही है। तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर 11। आगे अपन देखते हैं एग्जाम्पल नंबर 20। इलस्ट्रेशन नंबर 20 अपन देख रहे हैं। A firm has a current ratio, current ratio का आपका फॉर्मूला होता है current assets upon current liability, और ये आपको दे रखा है 3.5:1। कहते हैं क्विक रेशियो, क्विक रेशियो का मतलब हो गया Liquid ratio, यानी फॉर्मूला है liquid assets upon current liability, और ये दे रखा है 2:1। और कहता है इन्वेंट्री है 24,000, ये भी क्वेश्चन में गिवन है, इन्वेंट्री कितनी है 24,000। ये सब इंफॉर्मेशन जो है आपको इसके अंदर गिवन है। और हमें कहता है कि बताइए करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी क्या होगी। करंट एसेट भी पूछिए और करंट लायबिलिटी भी पूछिए। अब देखो इंफॉर्मेशन के हिसाब से चले तो डायरेक्ट इंफॉर्मेशन तो है नहीं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं जब भी इक्वल्स टू का साइन हो। CA into 1, ये क्रॉस मल्टीप्लाई कहते हैं इसको, CA into 1 CA equals to 3.5 current liability. अब ना तो CA पता है ना CL पता है। LA into 1 LA equals to 2 CL, ठीक है, अभी भी नहीं पता लग रहा, ना CA पता है ना CL पता है ना LA पता है। थोड़ा सा और एक्सपेंड करते हैं। लिक्विड एसेट्स कैसे निकलता है सर? करंट एसेट्स में से जब हम इन्वेंट्री लेस करते हैं तो लिक्विड एसेट निकलता है। मैंने इसको एक्सपेंड कर दिया, ठीक है ना, थोड़ा खोल लिया। लिक्विड एसेट कैसे निकलता है? करंट एसेट्स माइनस इन्वेंट्री करने से, इक्वल्स टू 2 CL। अच्छा, CA का मतलब क्या है? CA का मतलब है 3.5 CL, तो मैं CA की जगह क्या लिख लेता हूं, 3.5 CL। देखो वैल्यूज यहां से ले ली। माइनस इन्वेंट्री का मतलब क्या है, 24,000 इक्वल्स टू 2 CL, 2 current liability. ये 2 करंट लायबिलिटी यहां आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो 3.5 करंट लायबिलिटी ये इधर ले आओ, माइनस 2 करंट लायबिलिटी, और ये माइनस का 24 वहां जाके प्लस का 24 हो जाएगा। 3.5 में से 2 गया तो बचा 1.5 current liability equals to 24,000। So current liability equals to 24,000 divide by 1.5। So current liability 24,000 divide by 1.5 आप करेंगे, ये आपका आ रहा है 16,000। तो करंट लायबिलिटी कितनी आ गई? करंट लायबिलिटी आपकी आ गई 16,000। अब हम वैल्यू पुट कर सकते हैं। सीए का मतलब है 3.5 करंट लायबिलिटी, और करंट लायबिलिटी अब हमें पता लग गई है, करंट लायबिलिटी है 16,000, ये हमारी करंट लायबिलिटी है।
16,000। तो CA equals to 3.5 into 16 that is 56,000। ये भी आपका आंसर आ गया। CA आ गया, करंट लायबिलिटी आ गया, यही दो चीजें पूछी थी आपकी, दोनों निकल गई हैं। तो इस तरह से आप देखिए कि आपको फॉर्मूला जो है उसमें वेरियस एस्पेक्ट जो है कहीं ना कहीं से इनपुट करने पड़ सकते हैं। तो आपको सभी फॉर्मूले लिख लो, वैल्यूज पुट करो, अपना आंसर अपने आप निकलेगा। सही है। अब हम इसके लिए देखते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 22। देखिए क्वेश्चन में कहता है वर्किंग कैपिटल है 2,50,000 और वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला होता है current assets minus current liability. Total डेप्ट आपको दे रखी है 4 लाख और टोटल डेप्ट का फॉर्मूला होता है लॉन्ग टर्म डेप्ट प्लस शॉर्ट टर्म डेप्ट। भाई या तो लॉन्ग टर्म में पे करोगे या शॉर्ट टर्म में, दोनों को ऐड कर दो तो टोटल डेप्ट निकल जाएगा। इसके अलावा इन्वेंट्री दे रखा है 2 लाख और इसके अलावा प्रीपेड एक्सपेंसेस दे रखा है 10,000। ये डेटा जो है आपको गिवन है, इसके अपन को यूज करना है। तो देखिए लॉन्ग टर्म डेप्ट आपको गिवन है 3,20,000, क्वेश्चन में गिवन है। अच्छा, शॉर्ट टर्म डेप्ट को आप करंट लायबिलिटी कहते हैं तो ये करंट लायबिलिटी लिख देते हैं। अब ये 4 लाख में से 320 वहां जाके लेस हो जाएंगे तो करंट लायबिलिटी निकल जाएगी। करंट लायबिलिटी कितनी निकल जाएगी? करंट लायबिलिटी निकल जाएगी 80,000। सही है। करंट लायबिलिटी 80,000 निकल गई तो ये 80,000 आप यहाँ पुट कर सकते हो। ये करंट एसेट सही, ये माइनस का 80 है वहां जाके प्लस का हो जाएगा, जुड़ जाएगा तो सीए कितना निकल जाएगा 3,30,000। तो करंट एसेट कितनी आ गई 3,30,000। अच्छा, क्वेश्चन पूछा क्या है? क्वेश्चन में पूछा है क्विक रेशियो। क्विक रेशियो का मतलब क्या हो गया? Liquid ratio. और Liquid ratio का फॉर्मूला क्या होता है? Liquid assets upon current liability. Current liability तो हमको पता है कितनी है 80,000, लेकिन करंट एसेट्स तो पता है, लिक्विड एसेट नहीं पता। लिक्विड एसेट कैसे निकलती है सर? करंट एसेट्स में से आप इन्वेंट्री और प्रीपेड को लेस कर दो। करंट एसेट्स कितनी है? हमने यहाँ करंट एसेट कैलकुलेट की थी 3,30,000। इन्वेंट्री आपको पहले से क्वेश्चन में गिवन थी 2 लाख, प्रीपेड आपको क्वेश्चन में पहले से गिवन थे 10,000। तो 330 में से आपके 210 चले जाएंगे तो ये कितना बचेगा 1,20,000। ये क्या आ गई आपकी लिक्विड एसेट्स। लिक्विड एसेट्स की वैल्यू यहां पुट कर दो तो 1,20,000 डिवाइड बाई 80,000, ये आपका आ गया 1.5 और इस टू 1 हमेशा करना कंपलसरी है, ये आपका आंसर आ गया। तो इस तरीके से अपन ने वेरियस क्वेश्चन जो हैं वो लिक्विडिटी रेशियोज के किए हैं। इसके अंदर अपन ने Current Ratio और Liquid Ratio को कवर किया है। Okay, thank you.